नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो में और आज का इस वीडियो बिल्कुल नए टोपिक पर अधारित है जो आपको पैसा कमाने में काफी ज़्यादा मदद करेगा अगर आपने भी BMS किया है या AMD किया है तो निशित तोर पे आप जो है इसके सुरुवार के दिनों में जब किलनिक नहीं चलती है तो फ्रस्टेट हो जाते हैं और बहुत सारे उल्टि से खेल कमन में आते हैं वो सोचते हैं कि अब किलनिक बंद कर देना चाहिए नहीं चल रही है या किसी अन्य धंदे में लग जाते हैं तो आज के वीडियो में हम अगर आपने अपनी कोई भी किलनिक नई खोली है और नहीं चल पा रही है तो कैसे आप अपने इस किलनिक को रन करा सकते हैं ज्यादा पॉपलर करा सकते हैं और अच्छी खासी जो है आप हर निंग कर सकते हैं आज का या वीडियो आप अन तक जरूर देखिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे अधिक सथिक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं और हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें जिससे हर नई वीडियो कब्रेट आपको समय पर मेलते रहें कि दोस्तों जैसे कि आज हम बात करने वाले किलनी के संबंध में तो बहुत से लोग ऐसे होते जो किलनी खोल देते हैं लेकिन उसका प्रचार प्रसार नहीं करते आपको यह याद रखना बहुत जरूरी कोई भी बिजनेस चाहे को या कोई अन्य बेवसाय हो अगर आप शुर है ऐसे में आपको हिमत बिलकुल हारना है क्योंकि अगर आप हिमत हार जाएंगे कभी नहीं चल सकती अपको उमीद रखना है तर यह चल सकति ह celebrities ठीक से प्रचार प्रसार नहीं करते कोई उनका दोस्त या कोई रिष्टिदार उनका पूश्ता भी है तो बहुत खुल के उसके बारे में बाते नहीं कर पाते कहीं नहीं कहीं उनके मन में हेजिटेशन होता है कि हम अपने बारे में क्या बताएं या हम अपने को कैसे स्रेश् को कहने में हिचकिचाहट महसुस कर रहा है तो सामने वाला भी इस बात को स्विकार नहीं करेगा तो सबसे जरूरी है कि जब भी आप किसी को भी बताएं अपने बारे में तो आप जरूर कहें कि यू आर दा वन आप दा बेस्ट आयरवेद फिजिशन इन दिस सिटी तो इसमें कहने में कोई हजिटेशन नहीं होना चीह कि जो शहर में बड़े-बड़े आयरवेद के चिकिसक है आप भी उनमें से एक है तो सबसे पहली ब्रांडिंग है कि आप खुद करने हैं कि आप एक अच्छे आयरवेद चिकिसक हैं और आप लगबक हर रोग की चि कि ब्रुवात करते हैं किलनी खोलते हैं तो किसी छोटे से कमरे में एक खोलते हैं और इंफ्रस्ट्रक्टर पर जो भी कि साथ सज्ज्ञा उस पर ध्यान नहीं देते हैं यहानि के उनको लगता है कि चले या ना चले तो हम क्यों ज्यादा पैसा इन्वेस्च करें तो इस च पड़ेगे यानि कि अगर कोई भी पैसेंट आपको दिखाने आता है तो उसके मन में एक बहतर चवी आपके किलनी की जानी चाहिए और इसके लिए जो आपके किलनी के उसका इंफ्रास्ट्रक्ट्टर ठीक होना चाहिए उसकी सजावत साज सज्जा अच्छी होनी चाहिए द किलनिक जब भी आप सुरू करें उसके इंफ्रास्ट्रक्टर पर आप जरूर ध्यान दे साप सुत्री किलनीक हो और वेल मेंटेंड वेल वेंटिलेटेड और जो लाइटिंग हो भी काफी अच्छी हो कि जो भी आए उसके पास एक अच्छी इमेज आए जो दूसरा एक महत बटन पर क्लिक करके या हमारी वीडियोज की लिस्ट में जाकर आप देख भी सकते हैं तो जितने भी बड़े बड़े जो आपके पास ओनलाइन वे प्लेटफॉर्म है जैसे की लाइबरेट है प्रैक्टो है या जस्ट डायल है तो इन सब पर अपने क्लिक को राइस्टर जरूर कर लें साथ में जो गूगल बिजनेस है गूगल बिजनेस पे आप असाने से अपने क्लिक या होस्पिटल का अप एड्रेस बना सकते हैं और उस पर अपने क्लिक का लोकेशन भी अड़ कर सकते हैं आजकर जो है ऑनलाइन का जमाना है जब भी कोई पैसेंट किसी को दिखाना चाहता है तो एक बार Google पे सर्च जरूर करता है और ऐसे में अगर आपकी जो बिजनेस साइट है आपकी किलिक है अगर गूगल पे लिस्टेड है एस्पेसली गूगल के बिजनेस प्लेटफॉर्म पे लिस्टेड है और गूगल मैप पे उसकी लोकेशन है तो असान आपके किलिक का लोकेशन दिखेगा जिससे की लोगों की रीच आपके किलिक पे बढ़ेगी साथ में जो भी पैसेंट अगर आप देखते हैं तो आप उनसे एक निवेदन जरूर करिए कि अगर उनको फायदा होता है तो जो गूगल मैप पे हैं आपकी किलिक की जो साइदा मिलेगा जो तीसरा मेने स्टेप है उसमें है कि आपको अपने किलनिक या होस्पिटल की वेबसाइट जरूर बननी चाहिए और जो वेबसाइट बनाए बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो साफ सुत्रियों बहुत ज्यादा उस पर मैटर उपलप्त नहों सिर्फ उसमें उन्हीं बातों की जिक्र करें जो सर्विसेज आप देते हों साथ में आपके किलनिक का मैप उस पर हो और कांटेक्ट नंबर बोल्ड अक्षरों में लिखा हो जिसे कि आसान अगर आप मल्टीपल डॉक्टर्स की सर्विसेज देते हों तो सारे डॉक्टर्स की डीग्री और उनके एक्सपेरियंस उस पर जरूर मेंशन करें जिससे कि कभी बी कोई पैसेंट अगर आपकी वेब्साइट को विजिट करता है तो उसको कंपलीट इन्फॉरमेशन हर चलिए कि कौन से डॉक्टर किस सब्जेक्ट में या किस डीजिज के एक्सपर्ट है इस बात का जरूर ध्यानक है कि एक या दो ही आप सब्सक्राइब के जिसमें आपको महारत हासिल हो हमने अक्सर देखा है कि बहुत से डॉक्टर अपने इस पेसलाइजेशन में जितनी भी इसका बहुत अच्छा इंपक्ट पब्लिक पर नहीं पड़ता है कोई व्यक्ति सारी विधाहम एक्सपर्ट नहीं हो सकता तो जिस भी सब्जेक्ट में टॉपिक पे आपको विशागता हो आप उन्हीं दो ही तीन बातों का जिक्र करें नेक्स्ट इंपोर्टेंट थिंग ह वह कि लिक कना अक्सर होता है कि अगर आप आरवडेद की निक सुरू करने जा रहे हैं तो ऐसे में बहुत जो है कामन में चरक पर दो अक्सर लोग इन ही नामों को रखके अपने किलनिक एस्टार्ट करता है तो ऐसे में जो आपकी किलनिक उसकी ब्रांडिंग नहीं हो पाती तो इसलिए नाम जो है इन जो ट्रेडिशनल नाम है इनके अलावा आपको एक यूनिक नियम जरूर रखना चाहिए या अगर आपको यूनिक बहुत नहीं मिल पा रहा है तो या तो आपने नाम पे या अपनी टाइटिल पे ही कोशिज करें कि आप किलिक सेट अप करें क्योंकि अगर आप चाराक सुसरुद धर्वंत्री तो इससे आपकी आइडेंटिटी एक बिल्कुल अलग नहीं बन पाती क्योंकि आप सर्च करेंगे च्बभी गूगल पे तरू ऐसे में आपकी ब्रांडिंग नहीं बन पाती है तो ब्रांडिंग के लिए नाम यूनिक हो और कोशिस करिये आपका खुद का नाम उसमें हो या आपकी टाइटील हो इससे अगर आप जब भी आपका कलिनिक सब सकसि और सकते हैं नियूज़ पेपर में आपको बहुत ज्यादा कि आपको पैसेंट असानी से मिल जाएंगे और आपको इसमें खर्च बहुत कम आएगा क्योंकि अगर आप किसी बड़े लार्ज एडिसंस में देते हैं तो उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है तो बेहतर है कि सुरुवात में जो आपके लोकल न्यूज पेपर्स हैं उनके रेट भी सस्ते होते हैं और आपकी रीच भी केवल सीटी एरिया में ही रहेगी अग आपको डेली पढ़ते हैं देखते हैं तो उससे आपको काफी ज़्यादा इसमें मदद मिलती है प्रिंट मेडिया और एलेक्ट्रोनिक मेडिया के अलावा आप पैंप्लेट आप बटवा सकते हैं जो भी आपकी लोकल्टी हो आपके आसपास की जो सुसाइटी हो आप पैं सब्सक्राइटी जो या कोई कॉलोनी हो उसमें आप समय समय पर हेल्थ कैंप आप जरूर लगाए हेल्थ कैंप लगाने से आपकी रीच काफी लोगों तक बढ़ती है क्योंकि बहुत से लोग होते हैं जो बीजी शेडूल होने के कारण या एकोनोमिक कंडिशन से किसी चिक जो आपके आसपास के स्कूल है या बहुत सारी सोसाइटी जो होती है उनमें भी अब चाहें तो समय समय पर कैंप लगा सकते हैं या कोई भी आवेर्नेस कैंपेंच चला सकते हैं इससे भी आपको काफी ज़्यादा मिलता है और आपकी किलनिक और आपको दूर दूर तक लो किलनिक मेडिया ओभी ऐसे चीजों को हाइलाइट करती है एक खबरे जो है अक्सर पेपर में आती रहती है तो इससे भी आपको काफी ज़्यादा मिल जाएगा तो आज के इस वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स हमने आपको बताए जिससे कि आप अपनी किलनिको सफलता पूर कि तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा तो हमें कमेंट बाक्स में जरूर लिखें जरूर लिखें आपके हर कमेंट का हम कोसिस करेंगे की रिप्लाइज जरूर करेंगे इसके अलावा अगर आप हमसे जूड़ना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे आयट आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जिस पर समय समय पर हम आपको हेल्ट समंदी टिप्स भी देते रहते हैं तो इसी के साथ आप सब को मेरा नमस्कार जाहिए